Hello guys, welcome back to another video. आज traffic light modified strategy का पार्ट टू भी आ गया है। तो पार्ट वन में जो स्ट्रेटजी था उससे ये स्ट्रेटजी कंप्लीटली डिफरेंट है और नॉट ओनली डिफरेंट, उससे कहीं ज्यादा बेहतर स्ट्रेटजी ये होने वाला है, क्योंकि बहुत खास मॉडिफिकेशन इसमें किया गया है। इसलिए गाइस वीडियो को थोड़ा सा भी स्किप मत करे बिना पूरा देखते रहिए। तो चलिए पीपीटी में देख लेते हैं क्या एग्जैक्टली स्ट्रेटजी है एंड समझ लेते हैं उसको अच्छे से। तो गाइस हम पीपीटी में आ गए और अभी रूल्स देख लेते हैं क्या क्या रूल्स हैं। तो traffic light modified strategy part two का सबसे पहला जो रूल है वो है टाइम फ्रेम जो होगा हमारा वो फाइव मिनट का होगा। ओके, ओनली फाइव मिनट का टाइम फ्रेम। अभी बहुत लोग बोलेंगे कि जो ओरिजिनल स्ट्रेटजी है उसमें तो बहुत सारे टाइम फ्रेम है। देखिए ये एक कंप्लीटली modified strategy है, तो इसमें सब कुछ modified है, ठीक है। Modified strategy का फायदा क्या है? देखिए modified strategy में आपको जो ओरिजिनल स्ट्रेटजी होता है उससे कहीं ज्यादा गुना अच्छे एंट्रीज मिलते हैं और बेहतरीन एक्यूरेसी मिलता है, इसलिए हम modified strategy यूज करते हैं। जो मेन मॉडिफिकेशन होगा वो होगा Bollinger band indicator with settings. थोड़े बहुत सेटिंग्स भी करने होंगे, सेटिंग्स मैं आगे जाकर दिखाऊंगा वीडियो में आपको। उसके बाद है target. Target normally more than one is to two, इसको आपको इग्नोर करना है अभी के लिए। नॉट ओनली that, target हमारा जो बोलिंजर बैंड का जो दो लाइन होता है, एक होता है अपर बोलिंजर, एक होता है लोअर बोलिंजर, ठीक है। तो हमारा target maximum time, you know, ये बोलिंजर बैंड को जब टच करेगा प्राइस, अभी मेरे को पता है आपको बात समझ में नहीं आई होगी, कोई बात नहीं, हम आगे जाके देख लेंगे। स्टॉप लॉस जो होगा वो नॉर्मली जो ओरिजिनल स्ट्रेटजी में है कि पेयर का जो हाई होता है और लो होता है, उन दोनों में से एक हमारा स्टॉप लॉस होगा। कैसे एग्जैक्टली फिट करना है सब बताऊंगा। एप्लीकेबल कहाँ है, निफ्टी एंड बैंक निफ्टी दोनों में आप यूज कर सकते हैं। और बोनस एक टिप है आप लोगों के लिए जो कि है अवॉइड बिग पेयर्स। अभी मैं ये पिछले वीडियो में भी बोला था, जो बड़े पेयर्स होते हैं उनमें स्टॉप लॉस आपका इतना ज्यादा हो जाता है, रिस्क रिवॉर्ड आपका मेंटेन रहता नहीं, तो अवॉइड करना है बिग पेयर्स को। तो ये तो गया थियोरेटिकल बात, अभी प्रैक्टिकल भी देख लेते हैं कैसे करना है। उसके पहले क्विकली बता देता हूँ, जो जो नए हैं उन लोगों के लिए है। जो पेयर होता है, बहुत लोग ये समझते नहीं है पेयर मतलब क्या है। तो ये दो कैंडल्स होते हैं एक पेयर, एक ग्रीन कैंडल और एक रेड कैंडल, या फिर एक रेड कैंडल और एक ग्रीन कैंडल, ठीक है। ये दोनों पेयर कहलाते हैं। तो ये जो स्ट्रेटजी है traffic light strategy, इसका मेन थीम ही, मतलब मेन जो कॉन्सेप्ट है ये, ये पेयर के बेस में है। जो भी कैंडल का हाई ये दोनों कैंडल में से ज्यादा होगा वो हाई ऑफ द पेयर कहलाते हैं, और दोनों कैंडल में से जिस भी कैंडल का लो ज्यादा होगा वो लो ऑफ द पेयर कहलाते हैं, ठीक है। आई होप आप समझ गए होंगे, बहुत ही सिंपल था। अभी सबसे important part the main strategy वो देख लेते हैं। चलिए, तो ये जो नीचे का लाइन आप देख सकते हैं ये होता है लोअर बोलिंजर, ठीक है। मैं शॉर्ट में लिख देता हूँ। और ये आप जो अपर जो लाइन देख रहे हैं ये होता है अपर बोलिंजर, ठीक है। जब बोलिंजर बैंड को आप अपने चार्ट में ऐड करेंगे तब आपको ये दोनों लाइंस आपको देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। तो बाइंग के लिए जो स्ट्रेटजी में बाइंग का रूल है वो क्या है वो समझ लेते। तो बाइंग के लिए आपको क्या देखना है, सिंपली जो लोअर बोलिंजर बैंड लाइन होगा, प्राइस जब भी ऐसे नीचे आ जाए, लोअर बोलिंजर के नीचे आ जाए, ठीक है, ये नोट करके रखिए, लोअर बोलिंजर लाइन के नीचे प्राइस आ गया, ठीक है, यहाँ पर प्राइस आ गया, जैसे कि मैंने यहाँ पर सर्कल करके रखा है, तो ये आपको देखने को मिल रहा है, राइट। तो बाइंग के लिए जब भी प्राइस लोअर बोलिंजर के नीचे आ जाए और वहां पर एक पेयर कैंडल बना दे, ऐसे पेयर कैंडल, ठीक है, देख सकते हैं पेयर कैंडल को आप। और यहाँ पर भी एक कैच है कि पेयर कैंडल में से कोई भी एक कैंडल बोलिंजर बैंड के कम्प्लीटली नीचे होना चाहिए। बॉडी जो होता है, जो कैंडल का बॉडी है वो बोलिंजर बैंड को टच नहीं करना चाहिए। विक टच कर सकता है लेकिन बॉडी नहीं टच करना चाहिए। अभी नेक्स्ट जो कैंडल होगा, मतलब पेयर कैंडल में से एक कैंडल को ऐसा होना है और एक कैंडल वो ऐसा हो सकता है बोलिंजर बैंड के। आई होप आप समझे होंगे। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं एक कैंडल का बॉडी यहाँ पर कम्प्लीटली बोलिंजर बैंड के नीचे है, ठीक है, लोअर बोलिंजर बैंड को टच भी नहीं कर रहा, और जो दूसरा कैंडल है वो टच कर रहा है, ठीक है, वो टच कर रहा है, ये टच नहीं कर रहा, ये टच कर रहा है, ठीक है। ऐसा जब भी सेटअप बने तब आपको बाइंग का ट्रेड लेना है, ठीक है। तो उसके बाद जैसा कि हम देख सकते हैं ये नेक्स्ट कैंडल में जब भी इसका हाई ब्रेक हुआ, एंट्री यहाँ पर हो गई है और उसके बाद ये एक रैली देखने को मिल रहा है। और टारगेट जो होता है बाइंग के लिए वो होता है अपर बोलिंजर लाइन। ये अपर बोलिंजर लाइन जो होता है इसको एज अ टारगेट आप यूज कर सकते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर एक टारगेट हिट हुआ है, उसके पहले भी हो गया है एक्चुअली यहाँ पर, तो ये टारगेट ऐसे होता है। और गाइस टारगेट के लिए आप यहाँ पर वन इज टू टू भी यूज कर सकते हैं। रिस्क रिवॉर्ड यहाँ पर मेंटेन करना बहुत जरूरी है। जो मैंने जितने भी टेस्ट किए हैं वन इज टू टू मैक्सिमम में आपको टारगेट मिल जाता है, मैक्सिमम ट्रेड्स में वन इज टू टू देखने को मिल जाता है, ठीक है। तो आई होप समझ गए होंगे। अभी सेलिंग का देख लेते हैं। तो सेलिंग के लिए बिल्कुल ऑपोजिट और बिल्कुल सिंपल आपका रूल है। जब भी प्राइस अपर बोलिंजर के ऊपर चला जाए और उसके ऊपर एक पेयर कैंडल ऐसे बना दे, उस पेयर कैंडल का लो जब भी ब्रेक हो जाए तब आपको ट्रेड एग्जीक्यूट करना है और जो टारगेट होता है वो लोअर बैंड होता है या फिर वन इज टू टू ले सकते हैं और ट्रेलिंग स्टॉप लॉस भी कर सकते हैं, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, राइट। अभी एग्जैक्टली कैसे ट्रेड एग्जीक्यूट करना है वो चार्ट में देख लेते हैं। चलिए ओरिजिनल चार्ट में चलते हैं। तो गाइज मैं मेन चार्ट में आ गया हूँ। ये बैंक निफ्टी का 5 मिनट का चार्ट है और यहाँ पर हम देख लेंगे कैसे एग्जैक्टली ट्रेड लेने। लेकिन उससे पहले एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है, जो जो भी ये वीडियो देख रहा है आप सब लोगों के लिए एक बहुत ही बिग अपॉर्चुनिटी है। सो फिनग्रेड ने गाइज सब ट्रेडर्स के लिए एक बहुत ही बड़ा गिफ्ट यहाँ पर लेके आ गया है। वो जो गिफ्ट है guys completely free courses and webinars का गिफ्ट। यस गाइज, इस वेबसाइट में आपको फ्री हाई क्वालिटी कोर्सेज जो कि स्टॉक मार्केट के एक्सपर्ट्स ने बनाई है, ऐसे कोर्सेज आपको बिल्कुल फ्री के मिल जाता है। ये अपॉर्चुनिटी मिस मत कीजिएगा। सिर्फ आपको डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहां पर आप क्लिक कीजिएगा, ऐसे एक वेबसाइट में आ जाएंगे, वहां पे स्क्रॉल करके नीचे आ जाना है और यहाँ पर कंटिन्यू विद गूगल का एक ऑप्शन मिलेगा, इसको सिर्फ क्लिक कर देना है और आपको कोई भी आपका एक गूगल अकाउंट सिलेक्ट कर लेना है और उसके बाद आपको यहाँ पर फ्री के courses, yes guys, free courses like candlestick trading for beginners, learn candlestick patterns, ऐसे कोर्सेज आपको बिल्कुल फ्री में मिल जाएंगे। आपको हर तरह के कोर्सेज कैंडल स्टिक से रिलेटेड, टेक्निकल एनालिसिस से रिलेटेड, प्राइस एक्शन के रिलेटेड, ऑप्शन ट्रेडिंग के रिलेटेड सब कोर्सेज मिल जाएंगे फ्री में। सिर्फ गूगल से लॉगिन करने के बाद आप ऐसे कोर्सेज को बिल्कुल एक्सेस कर सकते हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर चल रहा है, राइट। तो एक कंप्लीट कोर्स यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हैं लेसन 1, लेसन 2, 3, 4, 5 ऐसे बहुत सारे लेसन आपको देखने को मिलते हैं। नॉट ओनली लेसन, यहाँ पर आपको असाइनमेंट्स भी मिलते हैं, बहुत कुछ फीचर्स है गाइस। एक टोटली फ्री लर्निंग इनिशिएटिव है फिनग्रेड की तरफ से। मैं चाहता हूँ आप सब इन Free Courses का फायदा उठाएं। So do check it out, link is in the description. Let's move back to the video. So main chart में आकर आपको क्या करना है, बैंक निफ्टी का चार्ट हो सकता है, निफ्टी का चार्ट हो सकता है, वहां पर आपको इंडिकेटर्स में जाना है मैं trading view free version use कर रहा हूँ, ठीक है। तो बहुत लोग पूछते हैं कि क्या आप यूज़ करते हो। तो अभी आपको यहाँ पर क्या करना है, अभी आपको यहाँ पर बोलिंजर बैंड सर्च करना है, ठीक है। सो यहाँ पर आपको बोलिंजर बैंड जो नॉर्मल वाला देखने को मिल रहा है इसको ही सिलेक्ट करना है, ठीक है। अभी बोलिंजर बैंड चार्ट में प्लॉट हो गया है। अभी आपको क्या करना है, सेटिंग्स करना है। सेटिंग्स में आपको पहले स्टाइल्स में जाना है और जो बेसिस होगा इसको आपको यहाँ से ऑफ कर देना है, ठीक है। जो मिडिल लाइन होता है बोलिंजर का उसको ऑफ कर देना है। और मैं यहाँ पर बैकग्राउंड को भी ऑफ कर देता हूँ और अपर बोलिंजर को ब्लैक कर देता हूँ और लोअर बोलिंजर को भी ब्लैक कर देता हूँ। अभी आपको इनपुट्स में जाना है और इनपुट्स में जाके ये जो S T D D E V ये ऑप्शन जो है इसको आपको 2 से 1.5 कर देना है, ठीक है। फिर आपको ओके कर देना है और देयर वी गो, हमारा सेटअप इज रेडी। तो मुझे आते आते ही एक ट्रेड यहाँ पर नजर आ गया, ये देख सकते हैं आप यहाँ पर बोलिंजर बैंड के बाहर एक पेयर कैंडल फॉर्म हो चुका है। तो हमारा फर्स्ट कंडीशन यहाँ पर मेट है। ये पेयर कैंडल का लो हमको मार्क करना है और ये जब भी ब्रेक हो जाए, जैसे कि नेक्स्ट कैंडल में ही हमारा ब्रेक हो गया, यहाँ पर हम एंट्री बना लेंगे, राइट। फिर एंट्री बनाने के बाद आप देख सकते हैं टारगेट यहाँ पर लोअर बोलिंजर तक हिट हो गया है टारगेट यहाँ पर। तो पहला ट्रेड यहाँ पर सक्सेसफुल ट्रेड यहाँ पर देख सकते हैं। तो अभी एक बाइंग का ट्रेड देख लेते हैं पीछे आकर। तो यहाँ पर एक ट्रेड देखने को मिल रहा है, लेकिन ये ट्रेड में आपका स्टॉप लॉस यहाँ पर हिट हो गया है। तो ये पेयर कैंडल था, पेयर कैंडल का हाई यहाँ पर ब्रेक हो गया था और यहाँ पर ट्रेड एग्जीक्यूट हो जाता, लेकिन उसके बाद ही नेक्स्ट कैंडल में ही हमारा स्टॉप लॉस हिट हो गया। तो कोई बात नहीं, स्टॉप लॉस तो होंगे ही, स्टॉप लॉस हर एक स्ट्रेटेजी में होंगे ही होंगे, ये हम सबको पता है। तो और पीछे आ जाते हैं और यहाँ पर एक ट्रेड यहाँ पर देखने को मिल रहा है। बोलिंजर बैंड के बाहर यहाँ पर एक पेयर कैंडल देखने को मिला और पेयर का जब भी लो ब्रेक हुआ यहाँ पर एग्जीक्यूट हो गया ट्रेड, ये देख सकते हैं रैली यहाँ पर देखने को मिलता है। तो गाइस backtesting भरपूर करना है आपको स्ट्रेटेजी को, बहुत ज्यादा backtesting कीजिए, जितना हो सके स्ट्रेटेजी को उतना backtesting करना मैंडेटरी है और फॉरवर्ड टेस्टिंग भी करना चाहिए। बिफोर एक्चुअली ट्रेडिंग आपको कन्विक्शन बिल्ड करना बहुत जरूरी है। और not only on indicators guys, आपको टेक्निकल एनालिसिस और प्राइस एक्शन इसमें इंक्लूड करना होगा, तभी आप इसे अच्छे से यूज कर पाओगे। तो उसके लिए ही वो कोर्सेस है जो कि मैंने आपको बताया, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वो कोर्सेस आप देख लेना। टेक्निकल एनालिसिस का कोर्स बिल्कुल देखना, फ्री का है और इसके साथ इंप्लीमेंट कीजिएगा, ओके। तो यहाँ पर एक बाइंग का ट्रेड भी यहाँ पर देख सकते हैं आप, जो पेयर कैंडल था उसका हाई यहाँ पर ब्रेक हुआ और उसके बाद एक रैली यहाँ पर देखने को मिला और करीब करीब यहाँ पर टारगेट जो नॉर्मल टारगेट होता है अपर बोलिंजर का वो यहाँ पर हिट हुआ। और पीछे आएंगे तो और भी ट्रेड्स यहाँ पर मिलेंगे। तो एक यहाँ पर एग्जाम्पल मेरे को देखने को मिल रहा है, ये जो होता है ना, ऐसे ट्रेड्स आपको नहीं लेना है। मैंने एक पीपीटी में एक बोनस टिप भी दिया था कि अवॉइड बिग पेयर, तो मैं इसका ही बात कर रहा था। ये बहुत बड़ा पेयर, ऐसे पेयर्स को आपको अवॉइड करना है, ठीक है। यहाँ पर आपका स्टॉप लॉस बहुत बड़ा हो जाता है, उतना बड़ा स्टॉप लॉस हम नहीं लेंगे। और ये ट्रेड आप देख सकते हैं, ये एक बहुत ही बेहतरीन ट्रेड था जो कि कुछ दिन पहले का ही ट्रेड था। ऐसे ट्रेड्स कम ही देखने को मिलते हैं। ऑब्वियसली अभी जो करंट मार्केट है, आप अगर ट्रेड करते हैं तो आपको पता ही होगा बहुत अच्छे मूव्स नहीं आ रहे हैं, लेकिन ये मूव आप देख सकते हैं, यहाँ पर पेयर कैंडल बना अपर बोलिंजर के ऊपर और यहाँ पर हमारा सेलिंग का ट्रेड यहाँ पर एग्जीक्यूट हुआ और देख सकते हैं कितना बड़ा मूव है, लेकिन टारगेट यहाँ पर हिट हो जाता है। जिनको ट्रेलिंग करना आता है उनका टारगेट यहाँ पर होता है करीब करीब। तो देख सकते हैं ट्रेलिंग कितना फायदेमंद हो सकता है। तो गाइज यही था हमारा Traffic light strategy by power of stock का modified version second part. Video अगर अच्छी लगी हो तो बिल्कुल लाइक करना मत भूलिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा क्योंकि इससे और बेहतरीन वीडियोस फ्यूचर में आने वाले हैं। और अगर आपको traffic light strategy का पार्ट वन देखना है तो आप स्क्रीन में लेफ्ट साइड में जो वीडियो आ रहा है वो देख सकते हैं, और अगर आपको five E M S strategy का modified वर्जन देखना है तो राइट साइड में जो वीडियो आ रहा है वो देख सकते हैं। तो that's it for today guys, see you in the next video, peace out.